So what is what is up guys, welcome to the channel. आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं passive income सोर्सेज के बारे में। Yes, we are going to talk about passive income sources. तो यहाँ पे एक चीज़ इंपॉर्टेंट हमें सीखनी है, वो ये है कि कोई भी इनकम सोर्स 100% पैसिव नहीं होता, उसको कुछ टाइम हमें लगाना पड़ता है बिल्ड करने में, सो that एक बार बिल्ड हो जाए फिर वो हमारे लिए जो है मंथली इनकम या वीकली इनकम या डेली इनकम जो है रेगुलरली जनरेट करे। अब passive income बहुत सारे अलग-अलग तरीकों से जनरेट किया जाता है, अफिलिएट मार्केटिंग से लेके क्रिप्टो से क्या सारी चीज़ें। तो उसमें से तीन आई थिंक इंपॉर्टेंट आप सजेशंस पकड़ लो जिनको लेके आप यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हो, जिनको स्टार्ट करने के लिए इनिशियल कैपिटल बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए, पहली बात। एंड प्लस उसमें आप ऐसा बोलो कि आपको शायद थोड़ा सा अनफेयर लॉन्ग टर्म एडवांटेज अच्छा मिल जाए। तो वो तीन चीज़ों की हम बात करेंगे, बिकॉज आप में से मैक्सिमम लोग जो हैं वो ऑलरेडी क्रिप्टो में किसी ना किसी रूप में इन्वेस्ट करते हैं। तो पहला passive income सोर्स जिसकी मैं बात करूंगा गाइस, बात करूंगा क्रिप्टो स्टेकिंग के बारे में। नाउ स्टेकिंग, देखो आप लोगों ने बहुत सारे जगह पे अलग-अलग तरह के रिटर्न देखे होंगे। आपने चाहे तो एक्सी इन्फिनिटी का बाइनेंस पे हंड्रेड प्लस परसेंट रिटर्न देखा होगा, चाहे सिक्सटी परसेंट प्लस पैनकेक स्वैप का पैनकेक स्वैप पे देखा होगा, या टाइटानो या स्फीयर फाइनेंस जैसे कॉइन्स जो हैं, जो टेक्निकली स्टेकिंग नहीं है, रीबेसिंग मॉडल है, बट फॉर सिंप्लिसिटी टर्म्स वो भी आपको डेली इनकम जनरेट करके देते हैं। वो तो एक लाख परसेंट के एपीवाई पे यहाँ पे चलते हैं। सो क्रिप्टो स्टेकिंग काफ़ी ज़्यादा कॉमन, काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड एंड सिंपल तरीका है एक तरह का इनकम जनरेट करने का। क्रिप्टो स्टेकिंग में गाइस मल्टीपल चीज़ें होती हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है समझना। क्रिप्टो लेंडिंग जैसे कि वॉल्ट टाइप का कोई प्लेटफॉर्म है अगर, is different than crypto staking, ठीक है। क्रिप्टो स्टेकिंग में अगर आप यहाँ पे स्टेक कर रहे हो तो आपको एनीवेयर, अगर आप कम से कम रिस्क लेना चाहते हो या सिर्फ स्टेबल कॉइन्स पे स्टेकिंग करना चाहते हो तो दस परसेंट से बारह परसेंट के आसपास आप रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकते हो साल का। तो उस हिसाब से आप उसको मंथली वीकली डिवाइड कर सकते हो। अगर आप ज़्यादा रिटर्न जनरेट करना चाहते हो, बट ऑफ कोर्स क्रिप्टो है तो यहाँ पे रिस्क भी बहुत ज़्यादा है, तो you will have to decide कि आप किस कॉइन में ज़्यादा टाइम इन्वेस्टेड रहना चाहते हो। तो फॉर एग्जांपल अगर अपन सोलाना की बात करें तो एक्सोडस जैसे वॉलेट्स में सोलाना पे आपको पाँच परसेंट स्टेकिंग रिटर्न मिलता है। तो अगर आप सोलाना बिलीवर हैं तो that generates extra returns for you. पर अगर आप बहुत ज़्यादा रिस्क लेना चाहते हैं तो टाइटानोस्फीयर फाइनेंस टाइप के बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं जो बहुत ही ज़्यादा रिस्क के साथ आपको बहुत ज़्यादा रिटर्न ऑफर करते हैं। अब रिस्क ऐसा होता है कि वो लिटरली ज़ीरो जा सकते हैं। बिटकॉइन वगैरह का ज़ीरो जाने का chance practically non existent right now.
तो ये एंगल आपको देखना है। तो क्रिप्टो स्टेकिंग काफ़ी ज़्यादा एक एक रेगुलर यूज़ किए जाने वाला एंड आप लोगों के जो ऑलरेडी आप लोग क्रिप्टो इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए बहुत ईजी तरीका हो सकता है स्टार्ट करने का। तो आपके अगर क्रिप्टो होल्डिंग्स हैं, आप बाइनेंस पे हैं या कहीं पे हैं, वहाँ पे आपको क्रिप्टो स्टेकिंग के ऑप्शंस मोस्टली मिल जाएंगे and you can start generating passive income. अब यहाँ पे पैसिव क्या नहीं था, वो इनिशियल पैसा जो आपने उस क्रिप्टो खरीदने में लगाया है। ये मैं बोल रहा था कि बहुत सारी चीज़ें जो बाद में पैसिव होती हैं वो स्टार्टिंग में शायद पैसिव ना हो। नंबर दो, नंबर तीन पे जाने से पहले गाइस बात करते हैं आज के पार्टनर के बारे में, जिसके बारे में आप में से बहुत सारे लोगों ने मेरे साथ क्वेश्चन, मल्टीपल क्वेश्चन मुझे जो है यहाँ पे छोड़े, वो है altura के बारे में। गाइस altura एक स्मार्ट एनएफटी प्लेटफॉर्म है, स्मार्ट NFTs हैं उनकी, काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म है। मैं उनके साथ बहुत टाइम से काम कर रहा हूँ, आपको पता ही होगा लास्ट ईयर से हम altura के साथ काम कर रहे हैं, जब एकदम नया नया आया था इनफैक्ट। एंड altura की गाइस अगर यहाँ पे बात करें तो उनका मार्केट प्लेस का वर्जन टू आ रहा है अप्रैल एंड में। So that is something that they wanted me कि मैं आज के वीडियो में आप लोगों के साथ कवर करूं। प्लस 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 इनकी वेट लिस्ट अगर आप ज्वाइन करते हो, वेट लिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट मिलेगा आपको। पच्चीस डॉलर का फ्री गुडी, फ्री सिर्फ वेट लिस्ट ज्वाइन करने का पच्चीस डॉलर के वर्थ का कुछ इनाम आपको यहाँ पे दिया जाएगा। तो इनका altura का जो मार्केट प्लेस है गाइस उसका वर्जन टू आ रहा है, उसमें ये पूरा यूआई चेंज कर रहे हैं। But I think UI change करना, स्पीड बढ़ाना, वो सारी चीज़ें सही हैं, ठीक है, वो सब लोगों को करना पड़ता है time to time. But I here is something जो मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छा है इनके मार्केट प्लेस के लिए, वो है cross chain. Altura cross chain capabilities यहाँ पे ला रहा है। तो अगर आप और किसी चेन पे NFTs होल्ड करते हो तो आपको आपके वॉलेट में जाके नेटवर्क चेंज नहीं करना पड़ेगा, सबके सब चेन्स के NFTs आप यहाँ पे देख पाओगे। तो वो क्रॉस चेन कैपेबिलिटीज़ यहाँ पे altura का मार्केट प्लेस वी टू लेकर आ रहा है, जो I think is very very interesting and definitely something जो आपको एक्सप्लोर करना चाहिए। altura का मैं और डिटेल में आने वाले कुछ टाइम में ज़रूर ज़रूर एक्सप्लोर करूंगा, बट डेफिनेटली मेक श्योर कि आप एक तो ये कर रहे हैं कि आप वेट लिस्ट पे साइन कर रहे हैं, साइन अप कर रहे हैं। वेट लिस्ट मैंने खुद साइन अप कर ली है, उसके लिए आपको आपका जो है मेटामास्क भी कनेक्ट करना पड़ेगा। तो अगर आप ऑलरेडी altura यूज़र हैं तो आप वेट लिस्ट पे साइन करें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे मैं खुद यहाँ पे, मेरे पास कुछ altura NFTs हैं, एज वेल एज मेरे पास कुछ आलू टोकन्स यहाँ पे पड़े हैं। तो फॉर मी मैंने भी ये वेट लिस्ट ज्वाइन किया है, फॉर्चुनेटली मुझे भी पच्चीस डॉलर का कुछ अच्छा सा इनाम यहाँ पे मिल जाए, मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ। दूसरा, इनका Twitter ज़रूर आप चेकआउट करें, Twitter का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पिन कमेंट में आप लोगों के लिए छोड़ दूंगा। Twitter पे ये लोग रेगुलरली जो है अपडेट्स डालते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो ऑलमोस्ट एक लाख तीस हज़ार फॉलोअर्स भी हैं, एज वेल एज इनकी एंगेजमेंट अच्छी है। तो काफ़ी सारी नई नई चीज़ें जो हैं altura को लेकर निकल कर आई हैं। बहुत ज़्यादा पॉपुलर altura हो रहा है विद टाइम, हम बहुत पहले से देख रहे हैं altura को, विच इज़ ग्रेट। हम लोगों ने बहुत अच्छा ग्रोथ यहाँ पे एक्सपीरियंस किया है। तो ये हैं आज के channel partner, make sure to check out these links in the description and pin comment. चलते हैं अपने टॉपिक पे directly to source number two of passive income guys, वो है एक कोर्स बनाना। नाउ आप बोलो भाई क्या बोल रहा है, कोर्स कैसे बनाएंगे, हमारी कोई ऑडियंस नहीं, कुछ नहीं। तो स्पेसिफिकली गाइस जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ स्किल शेयर पे कोर्स बनाना। Udemy, स्किल शेयर दोनों काम चल जाएंगे इसमें, बट स्किल शेयर जो है वो बेटर मार्केटिंग आपको ऑटोमेटिकली करके देता है आपके कोर्स की। मेरा खुद का एक फ्रीलांसिंग कैसे करें का कोर्स है स्किल शेयर पे, वो मुझे हर मंथ थोड़ी थोड़ी इनकम यहाँ पे जनरेट करता है। स्टार्टिंग मैंने उसकी की थी दो साल पहले, during the whole lockdown situation, and मैं पिछले छः सात साल से ज़्यादा हो गया है मुझे कि मैं यहाँ पे फ्रीलांसिंग के मॉडल में काम कर रहा हूँ, रिमोट वर्क में क्लाइंट्स के साथ काम कर रहा हूँ। सो मैंने वो सारा का सारा मॉडल, प्राइसिंग कैसे रखें, कितना चार्ज करें, कब करें, क्या काम करें, किस क्लाइंट को कैसे मनाएं, कैसे बात करें, पैसा कैसे मैनेज करें, ये सारी चीज़ें ना उस छोटे से एक कोर्स में स्किल शेयर पर डाल दी हैं। एंड वो मेरे लिए हर मंथ में रेवेन्यू जनरेट करता है। मैंने काम किया था दो साल पहले, आज भी मुझे हर मंथ थोड़ा थोड़ा उसका पैसा जो है यहाँ पे आता रहता है। मैं आप में से कितने लोग सरप्राइज हो मेरा स्किल शेयर का कोर्स भी है, right? That is the point. मैं मार्केटिंग उसकी कर रहा हूँ ज़ीरो, पैसा वो फिर भी बना रहा है, राइट? Udemy के कोर्स का भी सेम है। Udemy तो चलो फिर भी क्रिप्टो क्रिप्टो है, लिंक पड़ा रहता है डिस्क्रिप्शन में, पता लग जाता है, बट स्किल शेयर तो मैं कहीं पे डाल भी नहीं रहा हूँ। तो जो लोग स्किल शेयर पे आ रहे हैं अपने आप स्किल शेयर उनको मेरा कोर्स रिकमेंड करता है और मेरे पास वहाँ पे जो है लोग उस कोर्स को देखते हैं, पसंद करते हैं, मेरे पास एक इनकम सोर्स यहाँ पे जनरेट होता जाता है। तो आप किसी भी चीज़ में अच्छे हैं and please do not underestimate कि कोई बहुत ही बड़े टॉपिक पे आपको बनाना है। आप लिटरली बहुत ही सिंपल से सिंपल टॉपिक, एक वीडियो रिकॉर्ड कैसे करें, स्क्रीन रिकॉर्डिंग से यूट्यूब चैनल पे वीडियोस कैसे डालें, यूट्यूब एसईओ कैसे करें, से लेके Instagram की टिप्स ट्रिक्स, आप कुछ भी बात कर सकते हो एंड स्किल शेयर पे कोर्स डाल सकते हो। स्किल शेयर के कोर्सेज जो है गाइस वो 40 मिनट्स से लेके वन आवर की रेंज में होते हैं। स्किल शेयर कोर्सेज उतने बड़े नहीं है कि 30 घंटे का कोर्स बनाना है, तो आप वहाँ पे भी जो है इस तरह का कोर्स बना सकते हो। मान लो आप यूट्यूब के बारे में बात करना चाहते हो, पूरा यूट्यूब आपको पता है, आप उसको तीन चार हिस्सों में डिवाइड करके लिटरली चालीस चालीस मिनट के चार कोर्सेज वहाँ पे बना के डाल सकते हो। और अगर I know personally अगर आप बहुत सारे जो है स्किल शेयर कोर्सेज डालते हो तो आपको स्किल शेयर वाले बहुत ज़्यादा प्रमोट करते हैं, तो बहुत अच्छा चांस हो जाता है एक इनकम का अगर आप स्किल शेयर पे यहाँ पे कोर्स डाल रहे हो। ये हो गया दूसरा तरीका, राइट? एंड I think इसमें भी इनिशियली आपको काम तो मेहनत तो करनी पड़ेगी, बट काम बहुत सही है। अब इसी के पैरेलल में हम वीडियो की बात करें तो I think एक ऐसी चीज़ जो ना ही सिर्फ passive income का सोर्स है बट वो आपका लाइफ चेंज कर सकता है, that is YouTube. YouTube I think maximum लोग जो थोड़ा कॉन्फिडेंट है कैमरा पे उनको यहाँ पे ट्राई करना चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि यूट्यूब गाइज ना ही सिर्फ आपके लिए एक passive income सोर्स बिल्ड करता है, क्योंकि आपके वीडियोस पे व्यूज़ आ रहे हैं, उस पर एडसेंस का रेवेन्यू आ रहा है जो कि ज़्यादा नहीं होता, पर वो आपके लिए एक बिजनेस खड़ा कर सकता है। लिटरली मुझे आज की डेट में मल्टीपल जॉब ऑफर्स आते हैं because of my YouTube.
uh, मुझे मल्टीपल ऑफ कोर्स किसी भी यूट्यूबर को जो है जिसका थोड़ा भी साइजेबल ऑडियंस है उनको ब्रांड डील्स और ब्रांड इंटीग्रेशन के व्यूज़ या रादर ईमेल्स आते हैं, रीच आउट आता है, प्लस एड रेवेन्यू यहाँ पे आता ही आता है। प्लस अगर मैं चाहूँ तो मैं इसमें अफिलिएट रेवेन्यू भी इंक्लूड कर सकता हूँ। तो मान लो मैं किसी बुक की बात कर रहा हूँ, ट्रेडिंग की बुक हो गई, क्रिप्टो की बुक हो गई, कुछ ऐसी किसी चीज़ की बात कर रहे हैं। मेरी खुद की बुक है जो अमेजॉन पे स्मार्ट ब्रेनोलॉजी मैंने 2015 में पब्लिश की थी, उसकी बात करता हूँ मैं, उसका लिंक अगर डिस्क्रिप्शन में छोड़ता हूँ तो मुझे कुछ परसेंटेज अमेजॉन देता है। तो यूट्यूब के थ्रू मैं एक पूरा इकोसिस्टम ऑफ पैसिव इनकम्स बना सकता हूँ। तो बाकी जैसे क्रिप्टो स्टेकिंग है वो एक सोर्स है, Skillshare is more और लेस वन सोर्स। पर अगर मैं यूट्यूब बिल्ड कर लूँ तो यूट्यूब के अक्रॉस मैं 10-15 अलग अलग इनकम सोर्सेज बिल्ड कर सकता हूँ। क्या यूट्यूब में मेहनत सबसे ज़्यादा है? एंड मैंने कंपनी भी चलाई है, मैंने नौकरी भी की है, मैंने कंसल्टिंग भी की है बड़ी बड़ी कंपनीज के साथ। यूट्यूब बाय फार सबसे ज़्यादा मुश्किल चीज़ रही है मेरी लाइफ में जो मैंने की है, सबसे ज़्यादा मुश्किल। तो यूट्यूब डेफिनेटली बहुत मुश्किल है, बट यूट्यूब का पे आउट बहुत ही अच्छा है अगर आप अच्छा करते हैं। अब आप बोलोगे वीडियोस किस टॉपिक पे बनाएं, वो आपको देखना है कि आप किस चीज़ में लॉन्ग टर्म वीडियोस बना सकते हो। यूट्यूब में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि एकदम शुरुआत में पैसे के पीछे ना भागा जाए। passive income के लिए आप बना रहे हो, सही है, बट स्टार्टिंग में अगर पैसे के पीछे भागोगे तो आप टॉपिक्स नहीं, नहीं कर पाओगे। तो यूट्यूब में पैसा बनाने में बहुत टाइम लगता है। एंड यूट्यूब क्या है, लॉन्ग टर्म बिजनेस है। तो यहाँ पे टॉपिक जो सिलेक्ट करना है वो आपको इस तरह का टॉपिक सिलेक्ट करना है जिसमें आप पैशनेट हो, क्योंकि यूट्यूब में ऐसे बहुत सारे फेजेस आते हैं जब व्यूज़ नहीं होते हैं, ग्रोथ नहीं होते। आप आज ही मेरा ही चैनल देख लो, कहाँ अगर हम चार महीना पहले की बात करें जहाँ पे एक दिन में वीडियोस में सात आठ दस हज़ार तक व्यूज़ आ रहे थे, आज की डेट में देखो तो दो से तीन हज़ार व्यूज़ आते हैं। क्लिक थ्रू रेट दस परसेंट से तेरह चौदह परसेंट बारह परसेंट के ऊपर रहता है, बट व्यूज़ फिर भी कम है। क्यों? गूगल ट्रेंड खोल के देखो, क्रिप्टो, बिटकॉइन, इथीरियम, तो गूगल ट्रेंड भी नीचे चला गया, तो सारे क्रिप्टो चैनल्स डाउन चले गए। अब ये कितना टाइम डाउन रहेंगे, छः महीना, एक साल, दो साल, नहीं पता। पर क्या मैं डेली वीडियोस बनाता रहूँगा आप लोगों के लिए? वन हंड्रेड परसेंट येस। पर इस टाइम पे मुझे ब्रांड डील्स कम मिलेंगी, मेरा एड रेवेन्यू कम जनरेट होगा। क्या तो क्या मैं मोटिवेटेड सिर्फ पैसे से था या मैं टॉपिक से हूँ? Is going to carry me. अगर मैं सिर्फ पैसा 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 देख रहा था तो यहाँ पे मेरे लिए इस पीरियड में वीडियोस बना पाना बहुत मुश्किल हो जाएगा, राइट। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप जो टॉपिक सिलेक्ट कर रहे हो वो ऐसा सिलेक्ट कर रहे हो जिसके साथ आप लॉन्ग टर्म स्टिक कर सकते हैं। मेरा ओपिनियन ऐसा रहता है, वन हंड्रेड वीडियोस का गोल रखें, गोल सब्सक्राइबर काउंट का या व्यू काउंट का ना रखें, वन हंड्रेड वीडियोस बना के डालनी है। That should be your goal in my opinion. तो ये तीन तरीके हैं आप लोगों के लिए passive income बनाने के लिए दो हज़ार बाईस और तेईस में। Do let me know कि इन तीन में से आप कौन सा करते हो, कौन सा करना चाहोगे और कौन सा करने के लिए कल सुबह से ही जो है काम या इनफैक्ट आज शाम से ही काम स्टार्ट करोगे। एंड जैसा कि मैंने बताया, Altura आप प्लेटफॉर्म भी चेक करना मत भूलिएगा, Twitter फॉलो करें as well as wait list के लिए भी साइन अप करें, वहाँ पे फ्री गिव अवे गुडीज आप लोगों के लिए अवेलेबल हैं गाइस। दैट्स इट गाइस, ये था आज का वीडियो। होप इस वीडियो में आपको मजा आया हो, कुछ अच्छा सीखने को मिला हो। एज ऑलवेज अगर कुछ सीखने को मिला तो लाइक बटन मुक्का जरूर मारें एंड सब्सक्राइब करना मत भूलेगा guys. This is Shivam signing off, मैं मिलता हूँ आप लोगों को अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।